A very good morning to all. तंतुओं का परिचय, प्राकृतिक तंतु, इसकी द्वितीय लेक्चर में आप सबका स्वागत है। विद्यार्थियों, पिछले लेक्चर में हमने बात करी थी प्राकृतिक सेल्यूलोजिक तंतु कपास के बारे में, जिसमें हमने पढ़ा था कि कपास की किस प्रकार से खेती की जाती है, किस तरीके से उसका कल्टीवेशन किया जाता है, किस तरीके से उसकी आगे की प्रोसेसिंग होती है, कैसे खेत से लेके मिल तक की पूरी प्रोसेस होती है। तो कैसे हमें फिर उसके बाद रॉ कॉटन मिलता है, उसमें कौन-कौन सी अशुद्धियाँ होती हैं, कैसे उनका प्योरिफिकेशन किया जाता है और फाइनली किस तरीके से हमें कपास का तंतु प्राप्त होता है। उसके बाद हमने उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा और क्यों कपास से बने हुए वस्त्रों को इतना अच्छा माना जाता है गर्मियों या बरसात के मौसम के लिए, इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या उसकी क्वालिटीज़ हैं, ये हमने पढ़ा। तो इसी क्रम में आज हम पढ़ेंगे दूसरे सेलुलोजिक तंतु लिनन के बारे में। तो जो लिनन का तंतु होता है वो सन के पौधे के तने से निकाला जाता है और जो कपास का था, जो हमने पहले पढ़ा, वो कहाँ से निकाला जाता था? वो आपका फूल होता था, फूल और उसमें से बीज निकाल के आपका तंतु निकाला जाता था। लेकिन इसको आप पौधे के तने से निकालते हैं। जो तने के, जब तने से इसको निकाला जाता है तो इसमें एक पैक्टिन होता है, वो एक गोंद का जैसा चिपचिपा पदार्थ होता है जिससे वो एक दूसरे से बंधे रहते हैं या एक दूसरे में चिपके रहते हैं। तो जब इसकी प्रोसेसिंग की जाती है तो जो ये पैक्टिन है इसे निकाल के तंतु को फ्री किया जाता है, जिससे कि हमें एक समान तंतु प्राप्त होते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं, पढ़ते हैं इसकी निर्माण प्रक्रिया को। लिनन की खेती। लिनन की खेती अप्रैल से मई के बीच में इसको बोया जाता है, अगर आप लिनन का कल्टीवेशन करना चाहते हैं या जो लोग करते हैं। उसके बाद आ, बात करते हैं किस तरीके का इसका वातावरण चाहिए। तो जैसे आपके कपास के पौधे के लिए चाहिए होता है, उसी प्रकार इसके लिए भी आवश्यक है कि एक गर्म वातावरण और एक एवरेज वर्षा की, मतलब कि उपयुक्त मात्रा में औसत वर्षा की आवश्यकता इस पर पड़ती है। अब ये तो हो गया आप किस तरह आपने उसका पौधा लगाया। अब बात करते हैं कि पौधा लग गया तो उससे तंतु कैसे हम प्राप्त करते हैं। तो तंतुओं को तैयार करने के लिए तने में से पहले पत्तियां, बीज और जो जड़, मिट्टी, ये सब है इसको हटा के तने को अलग कर लिया जाता है, जिससे कि एक साफ तंतु हमें प्राप्त हो सके। तो ये जो अलग करने की प्रोसेस है, बीज हटाना, पत्तियां हटाना या और कुछ इसमें झाड़ वगैरह लगा है उसको हटाना, तो ये प्रोसेस रिपलिंग कहलाती है। इसके बाद जब तना, अब हमने इसमें से अलग कर दिया, आपके पास क्या है, केवल तना है। अब इस तने को गलाया जाता है। गलाने के लिए, गलाया क्यों जाता है, क्योंकि जो मैं पहले भी बता चुकी हूँ, इसमें पैक्टिन नाम का एक गोंद या चिपचिपा लसलसा एक पदार्थ होता है, उसको रिमूव करने के लिए इसको गलाया जाता है, इसे हम रेटिंग कहते हैं। रेटिंग में क्या किया जाता है, उसके तने को गलाया जाता है, जिससे कि वो गोंद जो सदृश पदार्थ है वो इससे से हट जाए और हमें तंतु, थोड़ा ढीला तंतु प्राप्त हो जाए। उसके बाद इसका एक्सट्रैक्शन या निष्कर्षण किया जाता है। जब रेटिंग हो जाती है उसके बाद इसको साफ पानी से धोना और उसके बाद उसको सुखा देना और उसके बाद उसे एक महीने तक स्टोर किया जाता है, संग्रहित किया जाता है। अब जब इसका एक महीना पूरा हो जाता है तो इसके अगली प्रोसेस होती है तोड़ना या ब्रेकिंग। इसके बाद इनको पीट करके लोहे के रोलर्स के उसमें डाल करके इनको तने को छोटे टूटे हुए टुकड़ों में तोड़ा जाता है, जिनको क्या कहते हैं, शेव्स कहते हैं। ये पूरी प्रोसेस है कि कैसे आपको तने से लेके तंतु तक की आपकी प्रोसेस है। इसके बाद स्केचिंग, स्केचिंग या पीट कर अलग करना। अब जो आपके छोटे-छोटे पार्ट हैं तने के, जिन्हें हमने कहा था शेव्स हैं, उनको घूमते हुए लकड़ी के पैडल या हथौड़ों द्वारा उसे निकाला जाता है उनके बीच में से, जिससे क्या होता है कि तंतु अलग होता जाता है, तने में से निकलता जाता है। इसके बाद का शोधन या फिर कोम्बिंग की प्रोसेस करी जाती है। इसमें क्या किया जाता है, इनमें जो ये आपके अभी तंतु अलग हुए थे, इनको सीधा एक समान करने के लिए कंघी जैसे आप करते हैं अपने बालों में, बालों को सीधा करने के लिए, इसी प्रकार तंतु को सीधा करने के लिए इसमें क्या किया जाती है, कोम्बिंग की जाती है, जिससे कि एक समान आपको तंतु प्राप्त हो सके। बात करते हैं इसकी संरचना की, तो जो इसका माइक्रोस्कोपिक व्यू है, जब इसको हम लॉन्गिट्यूडनल देखते हैं, लंबवत देखते हैं, तो जैसे आपकी बांस का पेड़ होता है, बांस के पेड़ में जगह जगह गांठें बनी होती हैं, तो इसके जब लंबवत काट है उसमें इस तने में भी, इस तंतु में भी गांठें दिखाई देती हैं और वो होते हैं सिलेंड्रिकल होते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जब इसके अनुप्रस्थ काट आप देखेंगे, जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं, अनुप्रस्थ काट इसकी भी बहुकोणीय होती है, ठीक है। कुछ कुछ कपास के समान ही दिखाई देता है, बीच में ल्यूमन भी प्रेजेंट है, तो लगभग एक समान होती है संरचना। इसके बाद बात करते हैं इसके कलर की, तो ये प्राकृतिक जो कलर है, जब तक इसमें कोई भी प्रोसेसिंग, कोई भी फिनिशिंग नहीं है, तब तक ये प्राकृतिक जिसका कलर है वो वाइटिश या फिर क्रीमिश होगा, या सफ़ेद होगा या क्रीम कलर का होगा। ये डिपेंड करता है कि आपने गलाने की प्रोसेस कैसे करी है। अगर आपका जो तंतु है वो आपका बहुत साफ, आपने बहुत सारी अच्छी प्रोसेस से किया तो वो वाइट दिखने लग जाएगा, और थोड़ा अगर उसमें कुछ कमी बेसी रह जाती है तो वो लाइट क्रीम कलर का दिखाई दे सकता है। बात करते हैं तंतु की लंबाई की, तो पाँच से लेके बारह इंच तक लंबे होते हैं इसके तंतु, तो कपास से ज़्यादा लंबे होते हैं जो कि आप देख सकते हैं। और तंतु का व्यास पंद्रह से अट्ठारह माइक्रोन्स के बीच में होता है।
जहाँ तक बात करते हैं इसके लस्चर या चमक की, तो कपास से अधिक चमकदार होता है क्योंकि लिनन का तंतु सीधा और चिकना होता है। जैसा मैं कल भी बता चुकी हूँ, क्योंकि जो जिस तंतु की सतह जितनी चिकनी होगी वो उतना ज़्यादा चमकदार होगा, क्योंकि वो इतने अच्छे से प्रकाश को परावर्तित करेगा। जितने अच्छे से प्रकाश परावर्तित होगा उतना ज़्यादा वो शाइन करेगा। मजबूती की बात करते हैं, मजबूत में फाइव पॉइंट फाइव से six point five gram पर डेनियर इसकी मजबूती होती है, जो भीग जाने पे सिक्स से सेवन पॉइंट टू ग्राम तक हो जाती है, अर्थात तंतु भीग जाने पे और अधिक मजबूत हो जाता है। कुछ तंतु ऐसे भी होते हैं जो भीग जाने पे कमज़ोर हो जाते हैं, लेकिन लिनन का तंतु भीग जाने पे और अधिक मजबूत होता है। विशिष्ट गुरुत्व तो इसका 1.52 है। लोचमयता बहुत कम लोचमयता वाला तंतु है। अवशोषकता बहुत अच्छी होती है और आर्द्रता पुनः पुनर्प्राप्ति इसकी आठ से बारह परसेंट होती है। तो अवशोषकता अच्छी है, जल्दी, इसका मतलब है जल्दी सूखता है, जल्दी एब्जॉर्ब करता है और जल्दी सूखता भी है। तो इसको तौलिए और हैंकीज़ बनाने में इस तंतु का उपयोग ज़्यादा किया जाता है, क्योंकि आपको तुरंत पोंछना भी है, आपका पसीना है वो पोंछा और आप चाहते हैं जल्दी से सूखे भी ताकि पुनः यूज़ में आ सके। तो इसके लिए आपको ऐसा तंतु चाहिए जो जल्दी एब्जॉर्ब भी करे और जल्दी सूखे भी। तो इस टाइप के तंतु होते हैं, उनका यूज़ रुमाल, तौलिए, इन चीज़ों को बनाने के लिए बहुत अच्छा है इनका। आयामी स्थिरता कपास के समान ही अच्छी होती है। तंतु ना तो ज़्यादा खिंचता है ना ही सिकुड़ता है। जैसे कपास की बहुत अच्छी आयामी स्थिरता होती है, अगर मुड़ गया तो वैसा ही रहेगा, अगर सीधा है तो सीधा है। तो इस तरीके से उसको सीधा करने में फिर टाइम लगता है अगर तंतु एक बार मुड़ गया तो इसका मतलब आयामी स्थिरता है उसकी अच्छी। और घिसावट प्रतिरोधकता बहुत अच्छी नहीं होती है, इसका मतलब है कि घिसने, अगर आप तंतु को घिसेंगे तो वो ख़राब हो सकता है। ऊष्मा का प्रभाव हाई टेम्परेचर जो है ये नहीं सहन कर पाता है, इसलिए इस तंतु को उबाला नहीं जाता है और प्रेस करते समय भी थोड़ा सावधानी करनी होती है। इसके अलावा बात करते हैं केमिकल्स का क्या इफेक्ट होता है, तो जो खनिज अम्लों से नष्ट हो जाते हैं, ये कॉन्सेंट्रेट खनिज अम्लों से नष्ट हो जाते हैं और क्षारों का इस पर कोई प्रभाव नहीं होता है। ऑक्सीकारक तत्वों से विघटित नहीं होते हैं, मतलब है कि ऑक्सीडाइजेशन जब इनका कभी अगर किया जाए तो ऐसे कोई इनको परेशानी नहीं होती है। और शुष्क धुलाई, ड्राई क्लीनिंग अगर हम करते हैं तो उसमें भी ज़्यादा इस पर इफेक्ट नहीं होता है। कुछ फैब्रिक, कुछ तंतु होते हैं जो ड्राई क्लीनिंग से भी जो ख़राब होने का खतरा उनमें रहता है और ठंडे तनु अम्लों के लिए भी प्रतिरोधक है, उनसे भी इन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कीट एवं सूक्ष्म जीव प्रतिरोधक जो हैं वो आपका लिनन का तंतु कपास की अपेक्षा ज़्यादा अधिक प्रतिरोधक होता है कीटों एवं सूक्ष्म जीवों के लिए। लेकिन अगर इन्हें नमी में ऐसे वैसे तो नमी पे किसी भी उसको रखा जाए तो उसके ख़राब होने का खतरा रहेगा, अगर किसी भी फैब्रिक को, किसी भी तंतु को रखा जाए।
तो इसमें भी ऐसे होता है, अगर इसे नमी वाली जगह पे रख दे तो इसमें फफूंद होने का खतरा रहता है। और पतंगे, सिल्वर फिश जो हैं वो इस पे नहीं करते हैं, जबकि कॉटन पे करते हैं। अगर उसमें माड़ चढ़ा है या फिर मतलब उसमें स्टार्च है तो कॉटन का ख़राब होने का खतरा रहता है, उसमें सिल्वर फिश लग सकते हैं, जबकि लिनन में इससे फ़र्क नहीं पड़ रहा है। वातावरणीय प्रभाव सूर्य की रोशनी के लिए कपास से ज़्यादा अधिक प्रतिरोधक है, जैसे हमने पहले पढ़ा था। ये कंपेरेटिव स्टडी भी हो गई कि कंपैरिजन भी हो गया कपास और लिनन का, कि कपास का जो है वो प्रतिरोधक कम होता है, हमने पढ़ा था सूर्य की रोशनी से उसमें कमज़ोर होने का खतरा भी है और प्लस कलर उड़ने का, कलर ख़राब होने का खतरा भी है। उनको सही से अगर हम स्टोर करें तो मतलब एक बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन तक ये ख़राब नहीं होते हैं अच्छे से स्टोर करने पे। जहाँ तक बात है उपयोग की, जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ, एक तो हैंकी है, इसका बहुत अच्छा यूज़ किया जा सकता है जिसमें, और आपके टॉवल्स हैं, आपके टेबल कवर, आपकी बेड शीट्स, इन सबको बनाने में इसका प्रयोग किया जा सकता है। वैसे कहीं भी यूज़ हो सकता है, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, बट क्योंकि इसकी क्वालिटीज़ कुछ ऐसी हैं कि उन्हें उन जगह पे ज़्यादा यूज़ किया जाता है जो अच्छे से जहाँ पे हमें ज़रूरत है कि ये नमी को एब्जॉर्ब करें। अगला तंतु है जूट, ये भी एक सेलुलोजिक तंतु है, ये भी और पौधे के तने से ही प्राप्त होता है। और कुछ कुछ इसकी समानताएं हैं कपास से, कुछ कुछ समानताएं इसकी लिनन से। जूट की खेती के लिए एक अच्छी उपजाऊ ज़मीन चाहिए जो कि हर खेती के लिए चाहिए, नमी युक्त वातावरण चाहिए। पौधे की लंबाई लगभग छः से सोलह फीट होती है जूट के पौधे की। और बात करते हैं कटाई की तो सितंबर सितंबर मतलब उसमें इसकी कटाई वगैरह होती है सितंबर मंथ में। आ, मतलब इसके फूल जो लगे होते हैं वो मुरझाने लगते हैं तो तने काट लिए जाते हैं। देन गलाना निष्कर्षण जो आपके लिनन में भी था, तो उसके बाद बाकी सब चीज़ें हटा के इसमें से पत्तियाँ वत्तियाँ हटा के तने को अलग कर लिया जाता है। गलाने की प्रोसेस की जाती है जो हमने लिनन में भी करी थी। संरचना आप देख सकते हैं, लंबवत संरचना इसकी थोड़ा सा अलग है, जैसे है तो लंबे सिलेंड्रिकल ही दिखता है, लेकिन कुछ कुछ लिनन के समान भी है, लेकिन इसकी पूरी स्किन पे देख रहे होंगे आप निशान बने हुए हैं। उसमें क्या था, कुछ कुछ ड्यूरेशन में थे, जैसे आपका बांस का पेड़ होता है वैसे थे, लेकिन जो जूट है इसमें आपके कंटिन्यूस लाइंस दिख रही हैं आपको, जैसे आप पिक्चर में देख सकते हैं। और जहाँ तक बात करते हैं इसके अनुप्रस्थ काट की, तो लिनन का जैसा ही है, बहुकोणीय है और इसमें ल्यूमेन, बीच में ल्यूमेन है, देख सकते हैं बीच में ल्यूमेन दिख रहा है, एक छोटा सा सर्कल के रूप में दिखाया गया है, ठीक है। तो ये तो थी इसकी संरचना। मजबूती इसकी 3.5 ग्राम पर डेनियर है। आर्द्रता पुनर्प्राप्ति 13 परसेंट है। नमी को आसानी से अवशोषित कर लेता है, बहुत अच्छा एब्जॉर्बर है और विशिष्ट गुरुत्व 1.48 है। व्यास इसका 6 टू 20 माइक्रॉन्स के बीच होता है। और बात करते हैं इसकी प्रतिरोधक क्षमताओं की, तो सूक्ष्म जीवों के लिए प्रतिरोधक एक मजबूत तंतु है एक्चुअली। ऐसा नहीं है कि बहुत छोटी मोटी चीज़ों से ख़राब हो जाता है, थोड़ा सा भी अगर अच्छी देख रेख में रहे तो अच्छा चलता है। और रसायनों के प्रभाव की बात करते हैं तो क्षारों के प्रति उतने अच्छे प्रतिरोधक नहीं हैं और अम्लों के प्रभाव से भी ये खराब, मतलब अम्ल और क्षार दोनों से ही खराब होने का इनको खतरा है। ब्लीचिंग अगर आप करते हैं इनकी तो ऑब्वियस है ब्लीचिंग का काम ही यही है, कलर को हटा देना, तो प्राकृतिक रंग को हटा देते हैं और इससे वाइट कर देते हैं अगर ब्लीचिंग एजेंट यूज़ करते हैं हम। और थोड़ा कमज़ोर भी हो जाता है उससे ये। सूर्य के प्रभाव से कलर चेंज हो सकता है थोड़ा। अब यह है कि बहुत ज़्यादा अगर आपने दिन भर धूप पे ही पड़ा है या दिनों दिन धूप में पड़ा है तो थोड़ा ख़राब होने का खतरा है, थोड़ा तंतु भी कमज़ोर हो जाते हैं। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो जूट एक ऐसा तंतु है जो मजबूत, उसमें आपने देखा है बोरे वोरे बनाने में इन चीज़ों में यूज़ किया जाता है, उसको मजबूती से जाना जाता है जूट। और बहुत सस्ता तंतु है, इसलिए इसका यूज़, इसलिए भी इसका यूज़ बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में किया जाता है, पैकिंग करने में, जहाज़ों के रस्से आदि बनाने में। रस्सियाँ देखी होंगी आपने, जूट की रस्सियाँ आती थी। तो ये सब सस्ते तंतु हैं। सस्ता तंतु होने के बेनिफिट्स हैं कि इसको कई जगह यूज़ किया जाता है कई तरीक़ों से। और इसके अलावा आपने देखा होगा कई डेकोरेटिव आइटम्स आजकल बन रहे हैं जो जूट से बनते हैं, बहुत सुंदर भी लगते हैं, बहुत अच्छे दिखते हैं। अगर अच्छे से इसका कोई यूज़ किया जाए तो काफ़ी अच्छा लगता है। और गाड़ियों की गद्दियों के अंदर आपने देखा होगा उसको भरने के लिए भी जूट के तंतु उसमें भी डाले जाते हैं। कुछ मैट्रेसेस में यूज़ होता है इसका, वहाँ पे भी आपने देखे होंगे। इसके अलावा भारी बैग्स वगैरह, जैसे मैंने बताया बोरियाँ वगैरह, ये सब बनाने के लिए इनका, इसका उपयोग। तो आप कंपैरेटिवली देखेंगे तो तीनों तंतुओं में से सबसे ज़्यादा उपयोग में आने वाला तंतु जूट है। तो शिक्षार्थियों, आज हमने जो सेल्यूलोजिक तंतु वाला पोर्शन था ये कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। हम इसमें तीन ही तंतु अपने कोर्स में पढ़ रहे हैं। इसके बाद हम अगली वाले जो लेक्चर है उसमें हम नेक्स्ट वाले उसमें जाएंगे और हम पढ़ेंगे जांतविक तंतुओं के बारे में। तो इस लेक्चर में इतना ही। Thank you.